वैन के थाप द्वारा लिखा गया पुस्तक Hindi audio super trader book. Part 19 अपने लक्ष्यों को पूरा करने में अनुशासन अब आपके व्यापार में कुछ विशिष्ट लक्ष्य होने चाहिए। यदि आप नहीं करते हैं तो मेरा सुझाव है कि आप कुछ विकसित करें। हालाँकि, यदि आप ऐसा करते भी हैं तो आपको उन लक्ष्यों को पूरा करने में मदद करने के लिए कुछ अनुशासन की आवश्यकता हो सकती है। परिणामस्वरूप, मैंने सोचा कि मैं आपके लक्ष्यों को पूरा करने में आपकी सहायता करने पर ध्यान केंद्रित करूँगा। एक एक सामान्य लक्ष्य को विशिष्ट चरणों में विभाजित करें। अधिकांश व्यापारिक लक्ष्य बहुत बड़े हैं। परिणामस्वरूप, मेरा सुझाव है कि आप किसी लक्ष्य को विशिष्ट चरणों में विभाजित करें। एक विशाल लक्ष्य को पूरा करने की तुलना में छोटे कदमों को पूरा करना बहुत आसान है, जिसे आप शेष वर्ष या अपने शेष जीवन के लिए कर सकते हैं। कुछ आसान से शुरू करें और सुनिश्चित करें कि आप इसे पूरा कर सकते हैं। आपके खाते में इस वर्ष 50 प्रतिशत बनाने का संकल्प निम्नलिखित जैसे कई चरणों में विभाजित किया जा सकता है। एक, उन विचारों को देखें जो आपके व्यापार को बेहतर बनाने में मदद कर सकते हैं। दो, प्रत्येक विचार का परीक्षण करें और देखें कि आप कितना सुधार करेंगे, इससे प्राप्त करें। और तीन, व्यापार के शीर्ष कार्यों का पालन करके सर्वोत्तम विचार को लागू करें। वास्तव में, आपका संकल्प हर दिन व्यापार के शीर्ष कार्यों का पालन करना और यह देखना हो सकता है कि आपके लिए इसका क्या अर्थ है। उन कार्यों में से कई का उल्लेख इस पुस्तक में किया गया है। वैसे, यदि आप प्रति ट्रेड एक प्रतिशत का जोखिम उठाते हैं तो आपको 50 प्रतिशत रिटर्न प्राप्त करने के लिए प्रति सप्ताह केवल एक आर बनाने की आवश्यकता है। दो, अपने आप से वादे करें और संकल्प में वादे का कारण शामिल करें। मान लीजिए कि आपका खुद से वादा है कि एक दैनिक मानसिक पूर्वाभ्यास करना है, जो शीर्ष व्यापार के कार्यों में से एक है। जिस तरह से आप वाक्यांश कर सकते हैं वो यह है कि अपने अनुशासन को बढ़ाने के तरीकों की योजना बनाने के लिए खुद को दैनिक मानसिक पूर्वाभ्यास करने का वादा करना है। दूसरा कथन आपके लिए नियमित रूप से अनुसरण करना बहुत आसान है। यह भी सुनिश्चित करें कि आपने जो वादा किया है वो कुछ ऐसा है जो आप करना चाहते हैं और ऐसा कुछ नहीं जो कोई और आपसे करना चाहता है।
अगर मैं आपसे कहूँ कि आपको रोजाना मानसिक पूर्वाभ्यास करना चाहिए तो आपके ऐसा करने की संभावना नहीं है। इसके विपरीत, यदि आप तय करते हैं कि इस तरह का पूर्वाभ्यास आपकी भलाई और आपके व्यापार के लिए कितना महत्वपूर्ण होगा तो आप इसे करने की अधिक संभावना रखते हैं। तीन, अपने ट्रिगर निर्धारित करें। यदि आप एक संकल्प निर्धारित कर रहे हैं तो शायद यह इसलिए है क्योंकि आप कुछ ऐसा करना चाहते हैं जो आप नहीं कर पाए हैं। संभवतः ऐसा करने में आपकी असमर्थता का एक कारण है। कुछ ट्रिगर जो आपको परेशान करते हैं, वे ट्रिगर क्या हैं? क्या पर्यावरणीय ट्रिगर हैं, जैसे कि कुछ लोगों की उपस्थिति या कुछ शर्तें? क्या कुछ आंतरिक भावनाएँ हैं जो आपको विचलित करती हैं? वे भावनाएँ क्या हैं और वे कब घटित होती हैं? एक बार जब आप अपने ट्रिगर्स निर्धारित कर लेते हैं, तो आप उनके लिए और अधिक तैयार हो जाते हैं। मैं उन ट्रिगर्स से निपटने के मुद्दे के आसपास व्यापक मानसिक पूर्वाभ्यास करने की दृढ़ता से अनुशंसा करता हूँ। जागरूकता आपके संकल्पों को रखने का एक बड़ा हिस्सा है। चार, अपने नए लक्ष्य के सकारात्मक पक्ष को देखें। जब हम अपने संकल्पों को रखने की क्रिया में लग जाते हैं, तो हमें कभी-कभी ऐसा लगता है कि हम स्वयं को नकार रहे हैं। इसके बजाय आप जो हासिल कर रहे हैं उसके सकारात्मक पक्ष को देखें। कुछ सकारात्मक चालू करें। उदाहरण के लिए, यदि आप उन ट्रेडों को लेना बंद करने की कोशिश कर रहे हैं जिनका आपके सिस्टम से कोई लेना देना नहीं है, तो अपने सिस्टम का अनुसरण करने और पैसा कमाने की खुशी पर ध्यान केंद्रित करें। आप जिस नकारात्मक चीज़ को दूर करने की कोशिश कर रहे हैं, उसके बजाय नए व्यवहार की खुशी पर ध्यान केंद्रित करें। आप पाएंगे कि आगे बढ़ना बहुत आसान है। पाँच, आप जो कुछ भी काम कर रहे हैं उसकी एक डायरी रखें। मैंने जो सुझाव दिया है उसमें मानसिक जागरूकता शामिल है। अधिकांश लोग उस बड़ी तस्वीर से अनजान हैं जो एक लक्ष्य को पूरा करने में शामिल है। हालांकि, जब आप एक डायरी रखते हैं जो आपकी उपलब्धियों और आपके विचारों को सूचीबद्ध करती है, तो आपको यह समझना बहुत आसान हो जाएगा कि आपके अंदर क्या चल रहा है। अपनी उपलब्धियों को सूचीबद्ध करना भी एक प्रकार का पुरस्कार है। जब आप अपनी उपलब्धियों पर ध्यान केंद्रित करते हैं, खासकर यदि आपने चरण एक का पालन किया है और अपने कुल लक्ष्य की ओर छोटे कदम निर्धारित किए हैं, तो आप इस बारे में बहुत अच्छा महसूस करेंगे कि आपने क्या हासिल किया और आप कहाँ जा रहे हैं।
छह कभी कभी देना ठीक है यदि आप कोई बड़ा बदलाव करने का प्रयास कर रहे हैं तो आपको कभी कभार झटका लग सकता है। यदि आप असफलता को असफलता के रूप में देखते हैं तो संकल्प समाप्त हो गया है। आप अपने आप को एक बुरा नाम दे सकते हैं। इसके विपरीत, यदि आप समय समय पर असफलताओं को ठीक करते हैं तो आप चलते रह सकते हैं, यह सिर्फ़ एक झटका है। महसूस करें कि एक झटका अपने बारे में कुछ सीखने का अवसर है। क्या हुआ? आपके क्या विचार थे? उस सारी जानकारी को अपनी डायरी में लिख लें और निर्धारित करें कि आप इससे क्या सीख सकते हैं। आप एक नए ट्रिगर की खोज कर सकते हैं और फिर आप उस और अन्य ट्रिगर्स को दूर करने के लिए एक योजना बना सकते हैं। किसी भी मामले में, झटके के लिए खुद को क्षमा करें और आगे बढ़ें। बहुत बार असफलताएँ अपर्याप्त तैयारी के कारण होती हैं। शायद आपने अपने व्यापार के संबंध में पर्याप्त शोध नहीं किया। शायद अधिक मानसिक पूर्वाभ्यास की ज़रूरत थी। शायद आपने अपनी विचार प्रक्रिया के बारे में कुछ ऐसा खोजा जिसकी आपने अपेक्षा नहीं की थी, लेकिन अब आप अपनी तैयारी में इसका उपयोग कर सकते हैं। यह सुनिश्चित करने के लिए आप क्या अतिरिक्त तैयारी कर सकते हैं कि आप सामान्य रूप से अपने संकल्प को बनाए रखने की दिशा में आगे बढ़ें। सात, पूरी प्रक्रिया के दौरान खुद को पुरस्कृत करें। आपको प्रक्रिया की शुरुआत में उपलब्धियों को स्वीकार करने की आवश्यकता है। पहले कुछ दिन शायद सबसे कठिन होंगे। नतीजतन, जब आप उन दिनों से गुजरते हैं और अपने लक्ष्यों को पूरा करते हैं तो एक इनाम खोजें। पुरस्कारों की एक प्रणाली के माध्यम से प्रक्रिया को मज़ेदार बनाएँ।